जय हो, जय हो, जय हो मेरे प्यारे बब्बर शेरों और शेरनियों। कैसे आप लोग? सब बढ़िया? पढ़ने लड़ने के लिए तैयार? चलो वीडियो को एंड तक देखना। आज हम लोग work energy power के सारे NCERT सॉल्यूशंस को कर डालेंगे। NCERT क्वेश्चंस को हम लोग निपटा देंगे, बहुत अच्छे से हम लोग इसको देख लेंगे। एक एक क्वेश्चन बहुत ही डिटेल में डिस्कस होगा। आप प्लीज पूरे वीडियो को फॉलो करें। बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। Let's begin. An object of mass 40 kg is raised to a height of 5 meter above the ground. What is its potential energy? If the object is allowed to fall, find its kinetic energy when it is halfway down. देखो यार, बहुत ही आसान है। कोई 10 केजी का ऑब्जेक्ट है, है ना, मतलब 40 केजी का सॉरी, और 5 मीटर ऊपर पहुंचा दिया उसे। तो ध्यान दीजिए, मास ऑफ द ऑब्जेक्ट कितना है? 40 केजी, और हाइट अबव द ग्राउंड कितना है? हाइट अबव द ग्राउंड है इसका, ये है 5 मीटर्स। सही। इसने पूछा है पोटेंशियल एनर्जी क्या होगी, तो सबसे पहले let the value of G 10 metre per second square, ये मान लिया मैंने, मान के कर रहा हूं। आप चाहो तो इसमें, अ, 9.8 भी कर सकते हो, देयर इज नो इशू। तो यहां पे क्या है, पोटेंशियल एनर्जी कैसे निकालोगे? Gravitational potential energy M G H, नहीं, एम कितना है 40, जी कितना है 10, ये कितना है 5, कितना हो गया 400 इंटू 5, 2000 जूल्स। सही, पोटेंशियल एनर्जी। अब जब ये ऑब्जेक्ट नीचे गिर रहा है, व्हेन ऑब्जेक्ट फॉल्स, जब ऑब्जेक्ट गिर रहा होता है तो पोटेंशियल एनर्जी किसमें तब्दील हो रही होती है? Kinetic energy. The potential energy is being converted into kinetic energy. अब देखो व्हेन, इसका मतलब यह हुआ कि जो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी प्रिंसिपल है, वो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी प्रिंसिपल क्या कहता है? कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी प्रिंसिपल के अनुसार पोटेंशियल एनर्जी का सम, काइनेटिक एनर्जी का सम, ये दोनों कांस्टेंट है। सही, यानी कि change in potential energy change in kinetic energy के बराबर होगी। सही। अब पोटेंशियल एनर्जी कम हो रही है तो काइनेटिक बढ़ रही है। इसका मतलब इन हाफ वे डाउन, जब वो आधा नीचे आ गया है, हाफ वे डाउन में उसकी जो पोटेंशियल एनर्जी है वो कितनी हो जाएगी? एमजीएच।
H half H dash कर दूँ, कितना हो गया ये? 40 इंटू टेन इंटू टू पॉइंट फाइव, यानी हजार हो गया ये, एक हजार जूल। तो आधी हो गई, बाकी आधी कहाँ गई? लॉस्ट हो गई क्या? नहीं, काइनेटिक एनर्जी में बदल गई। उसमें मोशन आ गया ना, गिर रहा है तो मोशन आ गया, तो अब वो काइनेटिक एनर्जी आधी हजार जूल कहाँ चली गई जो पहले थी, वो अब काइनेटिक एनर्जी में तब्दील हो गई। इज इट क्लियर? बस बढ़िया है, चलिए आगे चलते हैं, कॉपी कर लीजिए जल्दी से। Next, what is the work done by a force of gravity on satellite moving around the earth? Justify on answer. इसके पचासों बार मैं आंसर दे चुका हूँ। जब भी कोई भी ऑब्जेक्ट सर्कुलर ऑर्बिट में है और फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन उसे अट्रैक्ट कर रहा है, तो देखो सर्कुलर ऑर्बिट ये रहा, फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन ये नीचे की तरफ, ये पेन दिखा रहा है। तो अब इसका मतलब क्या हुआ मेरे भाई? इसका मतलब ये हुआ कि हर जगह ये परपेंडिकुलर ही है फोर्स, तो कितना भी डिस्प्लेसमेंट कर ले हमेशा फोर्स क्या है? परपेंडिकुलर। अगर फोर्स परपेंडिकुलर है कितना भी मोशन कर ले वो, सो दैट मींस हमेशा हमेशा वर्क डन क्या रहेगा? जीरो। वर्क डन जीरो है, तभी तो एनर्जी कंजम्पशन भी जीरो, तो वहाँ पे फ्यूल वगैरह की जरूरत नहीं पड़ती है ना। अंतरिक्ष में आपने एक बार जब उसे एक ऑर्बिट में बिठा दिया, अब फ्यूल की जरूरत नहीं पड़ती, वरना आप सोचो ना कि कितना फ्यूल लगता, सोचने वाली बात है। चलो next question, can there be displacement of an object in the absence of any force acting on it? Can there be displacement of an object in the absence of any force acting on it? मतलब फोर्स कोई एक्ट नहीं कर रहा फिर भी डिस्प्लेसमेंट हो रहा है। Discuss this question with your friends and teacher. ये बात तो हम पढ़ चुके हैं, ये बात तो हम पढ़ चुके हैं। स्पेस में, अंतरिक्ष में जब कोई लॉस नहीं है, जब कोई फ्रिक्शन नहीं है, जब कोई एयर ड्रैग नहीं है, एयर रेजिस्टेंस नहीं है, और ऑब्जेक्ट मूव करता चला जाएगा, सैटेलाइट्स हो गई आपका, लेट अस से सैटेलाइट्स नहीं, वॉयेजर वन वॉयेजर टू की अगर हम लोग बात कर लें, तो ये इनको जब एक ट्रेजेक्टरी दे दी जाती है तो उसी में चलते चले जाते हैं। तो जो ये जिस ट्रेजेक्टरी में चल रहे हैं उसी में कंटिन्यूअसली चलते चले जाएँगे, हाँ या ना। इसीलिए डिस्प्लेसमेंट तो हो रहा है लेकिन कोई नेट फोर्स वहाँ पे नहीं लग रही, नेट ग्रेविटेशनल फोर्स वहाँ पे क्या है, जीरो है। तो जी हाँ बिल्कुल मोशन होता है, क्या दिक्कत है, बिल्कुल होता है।
Next, a person holds a bundle of hay, hay मतलब भूसा, ओवर his head for 30 minute. 30 मिनट तक एक आदमी भूसा, भूसे की बोरी रख के अपने सिर पे खड़ा है। Has he done some work और नॉट? नो। क्यों? नंबर वन, खड़ा है सिर्फ, डिस्प्लेसमेंट भी जीरो है। दूसरा, अगर डिस्प्लेसमेंट हो भी जाता तो force, gravitational force is perpendicular to the displacement, तो अगेन वर्क डन जीरो होता। समझ गए? An electric heater is rated 1500 watt, how much energy does it use in 10 hours? आओ देखो, तो कोई इलेक्ट्रिक हीटर है नहीं, देखिए पावर रेटिंग कितनी है, 1500 वॉट। पावर क्यों बोला मैं? क्योंकि ये तो आपका वॉट मतलब पावर ही यूनिट है ना, तो 1500 जूल पर सेकंड बोल सकता हूं, सही बात है। इन 10 आवर्स, 10 घंटे की बात हो रही है, यानी टाइम कितना हो गया, 10 घंटे। 10 घंटे का क्या मतलब हुआ, 10 घंटे में 60 मिनट, एक घंटे में 60 मिनट, एक मिनट में 60 सेकंड, इतने सेकंड हो गए, सही। तो टी कितना हो गया, अ, thirty six hundred, thirty six thousand seconds, ये टाइम हो गया। अब पावर क्या होता है, एनर्जी पर यूनिट टाइम, तो एनर्जी क्या हो जाएगी, पावर इनटू टाइम। पावर कितना है, 1500, टाइम कितना है, 36,000। सबसे पहले तो इसको ऐसे लिखो, 36 इंटू 15 इंटू 10 की पावर 1 2 3 1 2 5, सही। 36 इंटू 15, 36 इंटू 10 360 है ना, और 36 इंटू 5, 36 इंटू 5 36 180, नहीं तो ये हो गया 180 प्लस 360 इंटू 10 की पावर 5, नहीं ये कितना हो गया 0 और 36 18 54, नहीं 540, यानी 54 इंटू 10 की पावर 6 जूल। 540 इंटू 10 की पावर 4 या 54 इंटू 10 की पावर 6, एक ही बात है। इसको आप 54 मेगा जूल भी बोल सकते हो। क्यों? बिकॉज 1 मेगा जूल का मतलब 10 की पावर 6 जूल्स। 1 मेगा जूल का क्या मतलब होता है, 10 की पावर 6 जूल, तो 54 मेगा जूल आंसर आ गया। Is it clear? कॉपी कर लो, आगे बढ़ते हैं। Illustrate the law of conservation of energy by discussing the energy changes which occur when we draw a pendulum bob to one side and allow it to oscillate. Why does the bob eventually come to rest? What happens to its energy eventually? Is it a violation of the law of conservation of energy? Okay, let me draw this and show it to you. मैं आपको ये ड्रॉ करके बताता हूं क्योंकि इसने ड्रॉ करने के लिए कहा है बकायदा। आइए देखिए, तो सपोज कीजिए एक पेंडुलम बॉब है, ठीक है, this is a pendulum bob, ये रहा। अब क्या होगा, जब आप इसे एक तरफ ले जाओगे तो इसकी पोजीशन ये हो जाएगी, नहीं, और जब आप इसे छोड़ोगे तो ये आके यहां पे आएगा, फिर यहां से यहां चला जाएगा। अभी देखते हैं कि इस दौरान हो क्या रहा होगा। पहले मैं पोजीशंस बना दूं, राइट। तो ये हो गया extreme position one, extreme position one, और ये हो गया एक्सट्रीम पोजीशन टू, सही है। ये है इसकी न्यूट्रल या स्टेबल पोजीशन, सही। जब आप इसे ऊपर लेके गए तो आप यहां पे नोटिस कर सकते हो, यहां सेंटर टू सेंटर नाप लेते हैं हम लोग, यहां पे कुछ हाइट इसने गेन की, अब इसके पार नहीं जा रहा, ये मैक्सिमम हाइट गेन की एच मैक्स है। तो होगा ये कि यहां पे पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम हो गई और काइनेटिक एनर्जी जीरो हो गई। इस जगह पोटेंशियल एनर्जी जीरो, क्यों? क्योंकि इसी के रेफरेंस में ले रहे हो ना, इसी से ऊपर नाप रहे हो ना, तो ये तो जीरो पोजीशन हो गई, और काइनेटिक एनर्जी क्या हो गई यहां पे मैक्सिमम। फिर इस जगह, इस जगह भी देखो आप एच हाइट पे अटेन किया इसने, मान लो, तो यहां पे भी पोटेंशियल एनर्जी क्या हो गई maximum and kinetic energy is zero. तो देखो एनर्जी कंजर्वेशन चल रहा है यहां पे, राइट। पोटेंशियल एनर्जी बढ़ी, काइनेटिक एनर्जी घटी, मतलब यहां पे जैसे जैसे जा रहे हो, इधर आपने छोड़ा तो पोटेंशियल एनर्जी बढ़ा दी। अब जब आप छोड़ रहे हो तो पोटेंशियल एनर्जी किसमें कन्वर्ट हो रही है मोशन के कारण? काइनेटिक में। यहां होते होते मैक्सिमम आ गई। फिर अभी इसके इनर्शिया के कारण ये इधर जाएगा, अभी रुकेगा थोड़ी, रुक थोड़ी जाएगा, अभी भी एनर्जी है, काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम है। तो अगर मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी है तो ये मोशन में ही रहना चाहता है, तो अपने इनर्शिया के कारण ये मोशन में रहेगा, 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 रहेगा। अब अब धीरे धीरे हाइट ऑब्टेन कर रहा है। हाइट जब ये ऑब्टेन कर रहा है तो फिर अभी काइनेटिक एनर्जी घट रही है, घटते घटते जीरो हो गई, पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम हो गई। क्लियर है? अब ऐसा नहीं है कि अनंत काल तक चलता जाएगा। इसमें एक चीज होती है कि ड्यू टू एयर रेजिस्टेंस और air drag the bob eventually comes to rest, eventually comes to या comes at rest. जो पेंडुलम बॉब है वो फाइनली कहां आके हो जाएगा? रेस्ट, रुक जाएगा। जितना स्विंग करना था उसने कर लिया, अब आके ये ऐसे रुक जाएगा। सही है? अभी आके यहां पे रुक गया, स्टेबल पोजीशन इसने एक्वायर कर ली। Is it clear? इसने क्या किया? स्टेबल पोजीशन अपनी एक्वायर कर ली। ठीक, क्यों? क्योंकि ऐसा नहीं है कि एनर्जी कहीं लॉस हो गई। एनर्जी कहां गई? The energy of bob is gradually decreasing with each oscillation and is used to overcome, used to overcome, overcome what? क्या overcome? Air drag. क्या overcome करने के काम में आ रही है? Air drag. So they are used to overcome the air drag. Logic clear है? सिंपल। ओके, कॉपी कर लें इसे, जस्ट कॉपी डाउन, फिर आगे चलते हैं। <clears throat> कॉपी डाउन। चलिए next. An object of mass m is moving with a constant velocity v. How much work should be done on the object in order to bring the object to rest? ये डेरिवेशन मैंने करवाया है नोट्स में, चेक करना। डेरिवेशन करवाया, half m v square answer है इसका। इसका आंसर क्या है? Half m v square. क्यों? क्योंकि ऑब्जेक्ट के पास में कितना एनर्जी है? काइनेटिक एनर्जी है। अगर मूव कर रहा है तो काइनेटिक एनर्जी है। कितनी है? Half m v square. अब आपको उसे जीरो पे लेके आना है, तो जीरो पे लेके आना है तो वर्क उतना ही करना पड़ेगा, आपको वर्क देना पड़ेगा, आपको वो एनर्जी एब्जॉर्ब करनी पड़ेगी, वो एनर्जी एब्जॉर्ब करने में आपका वर्क जाएगा। समझ गए? जब पानी घूम रहा है उसमें हाथ लगाते हो तो पानी ऊपर चढ़ जाता है ना, वही बात है। और ये प्रूफ करवाया हुआ है मैंने, प्लीज इसको चेक कर लीजिएगा। I have you know discussed this proof with everybody. Okay, Next, calculate the work done, work required to be done to stop a car of 1500 kilogram moving with a velocity 60 kilometre per hour. ठीक है, 1500 किलो की कार है और 60 किलोमीटर पर आवर से मूव कर रही है, तो इसके पास कौन सी एनर्जी है? काइनेटिक एनर्जी है। अगर इसके पास में काइनेटिक एनर्जी है तो हम लोग उसी को खत्म करना पड़ेगा ना। अब देखिए यहां पे आ, मास 1500 किलोग्राम, स्पीड 60 किलोमीटर पर आवर, ये हो गया 60 इंटू फाइव बाय एटीन, ये हो गया 10 और ये हो गया बेटे 3, 6 से गया 50 बाय 3 मीटर पर सेकेंड, ये आ गई वेलोसिटी। सही। अब अपने को क्या करना है? Work done is equal to kinetic energy में चेंज। अब वो कितना हो जाएगा? Half M V squared, zero minus half M V squared. मैं सिर्फ मैग्नीट्यूड की बात कर ले रहा हूं। तो ये हो गया हाफ एम, एम कितना है? 1500 इंटू फिफ्टी बाय थ्री का स्क्वायर्ड, ये हो गया half into 1500 into fifty into fifty over three into three, ये गया 500, ये हो गया 25, तो ये यहां पे आ गया पच्चीस पचे एक सौ पच्चीस, वन ट्वेंटी फाइव, पांच सौ इंटू बारह सौ पचास अपॉन में तीन, सही है? कितना आ रहा है ये? एक सौ पच्चीस इंटू छह सौ पच्चीस, सिक्स ट्वेंटी फाइव, एक दो तीन, six lakh twenty five thousand upon three joules. इतना वर्क करना पड़ेगा आपको उसको रोकने के लिए। लॉजिक क्लियर है? चलो आगे बढ़े। Find the energy in joules consumed in 10 hours by 4 devices. ऐसा क्वेश्चन अपन ने किया है, कुछ नहीं। 500 वॉट के 4 डिवाइस हैं, यानी कि दो पांच सौ इंटू चार कितना हो गया? 2000। 2000 वॉट 10 घंटे, 1500 वॉट 10 घंटे का किया हुआ है, तो 2000, ये होमवर्क कर सकते हो आप, ठीक है। A freely falling object eventually stops on reaching the ground. What happens to its kinetic energy? जो इसकी काइनेटिक एनर्जी है वो कहां गई? The kinetic energy of this object is absorbed by the ground. It converts into sound, heat and breaking of the object. Object में फ्रैक्चर, ब्रेकिंग ये सब हो जाता है ना, क्यों? क्योंकि एनर्जी एकदम से उसमें कन्वर्ट हो गई, दैट इज वाई। और हीट और साउंड भी उसमें आता है। Is it clear?
Thank you so very much. I hope it is done. Bye bye, take care. Jai Hind. Love you all. Please take care.